अगर आप अपनी digital marketing agency चलाना चाह रहे हैं या फिर अभी चला रहे हैं, उसे रन कर रहे हैं, तो आपको कुछ बातें जाननी चाहिए जो कि आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती हैं।
सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मिलते रहे आपको लेटेस्ट अपडेट्स।
जब हम digital marketing agency की बात करते हैं तो वहां पर दो तरह की एजेंसीज की बात आती है। एक आती है Niche Digital Marketing Agency, एक आती है Generalize Digital Marketing Agency. दोनों में डिफरेंस क्या होता है? दोनों में डिफरेंस यही होता है, जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है कि जब आप निश की बात करते हैं तो आप अपनी digital marketing agency में केवल एक निश पर काम कर रहे होते हैं। आप केवल एक पर्टिकुलर सेगमेंट पे, एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री पे काम कर रहे होते हैं। जबकि दूसरी तरफ जो जनरल digital marketing agency होती है उनके पास ऐसा कोई कस्टमर सेगमेंट नहीं होता, उनके पास कोई टारगेट ऑडियंस नहीं होती है, वो हर इंडस्ट्री के लिए काम करते हैं। अगर एक जनरल फैक्टर देखा जाए तो हर किसी को लगेगा कि जनरल digital marketing agency ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट करती होगी, क्योंकि उनके पास सारी इंडस्ट्रीज हैं, वो किसी के पास भी जा सकते हैं, उनसे काम मांग सकते हैं, किसी भी तरह की इंडस्ट्री उनके पास आ सकती है कि हमारा प्रमोशन कर दीजिए, और इससे उनको ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट होता होगा। वहीं पर निश मार्केटिंग के पास केवल एक इंडस्ट्री होती है, उनके पास उसी टाइप के कस्टमर ढूंढने पड़ते हैं, उन्हें उसी टाइप के कस्टमर्स उनके पास आते हैं, तो इस तरह से उनका प्रॉफिट भी कम होता है। तो क्यों ना एक जनरल digital marketing agency खोली जाए, उससे ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट होगा। लेकिन कहीं ना कहीं ये गलती हो रही है, ये आप गलत कर रहे हैं, क्योंकि आज के टाइम पे जो देखा गया है वो ये माना जाता है कि हर जगह स्पेशलिस्ट की रिक्वायरमेंट है। आप किसी भी इंडस्ट्री में हो, आपको अगर एक प्रॉब्लम है, आप कुछ मेडिकल प्रॉब्लम है, तो आप एक डॉक्टर को दिखाने जाते हैं। आप जब जाते हैं डॉक्टर के पास तो आपने ये देखा होगा स्पेशलिस्ट की फीस हमेशा ज़्यादा होती है। जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर है वो हमेशा आपसे ज़्यादा फीस लेंगे, जबकि एक जो जनरल डॉक्टर है वो हर तरह के पेशेंट देख रहा है, उसके पास पेशेंट तो बहुत है लेकिन एक लिमिटेड फीस ले रहा है, फीस बहुत कम ले रहा है। तो यही डिफरेंस दोनों तरह की digital marketing agencies में भी होता है। जब आप एक जनरल digital marketing agency खोलते हैं तो वहां पर आपके पास हर तरह के कस्टमर तो आते हैं, लेकिन यहां पर आप किसी के लिए स्पेशलिस्ट नहीं हैं। आप उनको ये नहीं बता पाएंगे कि आपकी इंडस्ट्री में ये फायदे हैं, इस तरह से आप काम कर सकते हैं और इस तरह से हम आपके प्रमोशन को ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। आपके पास उतना नॉलेज कभी आ नहीं पाएगा एक इंडस्ट्री के बारे में, या फिर आएगा तो वो बहुत टाइम बाद आएगा। जबकि आप एक Niche Digital Marketing Agency खोलते हैं तो आप अपने नॉलेज पर ज़्यादा काम कर पाएंगे। यहाँ पर केवल टेक्निकल स्किल्स की बात नहीं हो रही कि आपको अपनी digital marketing का काम अच्छी तरह से आता है, आपको प्रमोशंस अच्छी तरह से आते हैं, आपको कैंपेन्स रन करना अच्छी तरह से आता है। यहाँ पर बात आ रही है कि उस इंडस्ट्री के लिए रिक्वायरमेंट क्या है। अगर आप उस इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट को नहीं समझेंगे तो आप उनके प्रमोशंस अच्छे से नहीं कर पाएंगे।
आपको एग्जैक्टली ये पता होना चाहिए कि उस इंडस्ट्री में किस तरह से काम होता है, उनकी कंपनीज में किस तरह से काम हो सकता है, उनके किस तरह के कस्टमर होते हैं, उनके कस्टमर से क्या इंटरेस्ट है, किस तरह के कस्टमर को आपको टारगेट करना चाहिए, ये सारी एडवाइस आप उन्हें दे सकते हैं। और जब आप ये एडवाइस देते हैं और सामने वाले को इस चीज़ से कन्विंस करते हैं कि हमारे पास आपकी पर्टिकुलर इंडस्ट्री का एक अच्छा खासा नॉलेज है, इससे हम आपको बहुत अच्छी सेल जनरेट करा सकते हैं, तो आपको ऑब्वियस सी बात है ये फीस मिलने की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, आपको फीस ज़्यादा मिलेगी। एक जनरल digital marketing agency के मुकाबले आप बहुत ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट कर पाएंगे। तो यहाँ पर जब निश में जाते हैं तो आपको ये पर्टिकुलर फायदा होता है। और आज के टाइम पे हर जगह एक स्पेशलिस्ट की रिक्वायरमेंट है। हर आदमी चाहता है हमारा काम स्पेशलिस्ट आदमी करे। और जब business की बात आती है तो सामने वाला ज़रूर ये चाहेगा कि हमारा काम हम ऐसे आदमी से कराएं जो कि हमारी इंडस्ट्री का बहुत बढ़िया नॉलेजेबल पर्सन हो, उसको सारी चीज़ें पता हो और हमारी सेल में वो वाकई में ग्रोथ कर पाए। तो अगर आप इन दोनों के बारे में सोच रहे थे और digital marketing agency खोलने के बारे में सोच रहे थे तो आपको इस बात पर ध्यान देना चाहिए। अगर मेरी बातें अच्छी लगी हो, कोई फायदा नजर आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। अभी के लिए गुड बाय।